हेलो एवरीवन, बेहतरीन सेशन में आपका स्वागत है। मैं हूं Dr S K Singh. अभी आप नए हैं तो इस चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज्वाइन कर लीजिएगा और इस टेलीग्राम से भी आपको ज्वाइन होना चाहिए क्योंकि ये नोट्स जो मैं आज कराने वाला हूँ ये नोट्स आपको मिलेगा। और मैं अनअकैडमी पे हर दिन सुबह नौ बजे वन शॉट सीरीज़ करा रहा हूँ जिसका समय है नौ बजे और फुल मॉक टेस्ट चलता है अनअकैडमी पे आठ बजे, M W F P Y Q भी चलता है टी टी एस में शाम को आठ बजे। और मेरे बैच चल रहे हैं दो हज़ार तेईस के जो क्लास ट्वेल्थ के हैं, दो हज़ार चौबीस के भी बैच रनिंग है। कोड में Dr S K Singh का लगा के आप इस बैच से जुड़ सकते हैं। तो चैप्टर को शुरुआत करने के पहले थोड़ा सा माफ़ी मांग लेता हूँ कि हो सकता है ये पंद्रह मिनट में ना हो के बीस मिनट या मैक्सिमम तीस मिनट हो सकता है क्योंकि ये चैप्टर बड़ा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। All flowering plant show the sexual reproduction. जितने भी Flowering Plants है वो Sexual Reproduction को शो करते हैं। फ्लावर एक ऐसा ऑर्गन है जो एस्थेटिक, ऑर्नामेंटल, सोशल और रिलीजियस वैल्यू के लिए जाना जाता है। आ, पूरे रिप्रोडक्शन को तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं, pre fertilization, fertilization and post fertilization. Pre fertilization में बेसिकली गैमेटोजेनेसिस होता है और गैमेट का ट्रांसफर इसमें देखा जाता है। तो typical angiosperm, the anther is bilobe, anther bilobe होता है और इस एंथर को सपोर्ट करता है filament, right. So anther is a four sided, ऐसे चार साइडेड होते हैं और एक लोब में दो पॉलन सैक होते हैं। And typical microsporangium generally surrounded by the four wall layer, ठीक है, चार लेयर होते हैं। चार कौन कौन से लेयर होते हैं? एपिडर्मिस, एंडोथर्मिस, एंडोथीशियम, मिडिल लेयर और टेपेटम। तीन ये जो लेयर होते हैं ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड नहीं करता, ये NEET में आया हुआ क्वेश्चन है। So three wall layer perform the function of protection and help in dehiscence of anther wall. Dehiscence का मतलब होता है breakdown of the anther wall. Innermost layer of tapetum, innermost layer होता है। टेपेटम में अगर देखेंगे तो इसके बहुत सारे न्यूक्लियस पाए जाते हैं और ये एंजाइम एंड हार्मोन दोनों ही सिक्रेट करता है। और एंजाइम एंड हार्मोन से क्या होता है, यूबिस बॉडी बनता है और यूबिस बॉडी जो होता है outer layer of pollen grains को बनाने में मदद करता है। So it nourish the and developing the pollen grains and the cell of tapetum they possess the dense cytoplasm, उसमें बहुत ज़्यादा साइटोप्लाज्म होता है और इसमें मोर देन वन न्यूक्लियस पाए जाते हैं। ये सारे नोट्स आपको टेलीग्राम के ऊपर अवेलेबल हो जाएंगे, आप टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा। Microsporogenesis, the process of formation of microspore is called microsporogenesis. And anther mature and dehydrated. Dehydrated मतलब डिहाइसेंस जब होता है तो उसमें भी वाटर का लॉस होता है and develop the pollen grains. अब देखिए क्या होता है कि मैच्योर जब जो मैच्योर होता है तो इसमें दो सेल होते हैं, one is called vegetative cell and other is called generative cell. Vegetative cell बड़े साइज होते हैं और जनरेटिव सेल्स छोटे साइज होते हैं। ये वेजिटेटिव सेल जो होता है साइटोप्लाज्म का मॉडिफिकेशन होता है, साइटोप्लाज्म से आया है, और जो जनरेटिव सेल होता है वो न्यूक्लियस से आया हुआ है। Pollen grains are represented the male gametophytes, और मेल गैमेटोफाइट्स जो होते हैं बहुत ही स्पेरिकल होते हैं, करीब पच्चीस से पचास माइक्रोमीटर डायमीटर होते हैं। इसके दो लेयर होते हैं, आउटर हार्ड लेयर होता है which is made up of sporopollenin, जो कि बायोलॉजिकली मोस्ट रेजिस्टेंस प्रोटीन होता है, कोई भी एंजाइम इसे डिग्रेड नहीं कर सकता है और इसलिए इसे हम आ, काफ़ी लंबे वक्त तक स्टोर कर सकते हैं। They strong acid and alkaline को भी ये रेजिस्टेंस कर सकता है। Pollen grains are well preserve as a fossil because the presence of sporopollenin. NEET में कई बार आया हुआ question. Inner layer of pollen grains is called intine. Inner layer को हम इंटाइन कहते हैं and it is a thin continuous and they are made up of cellulose and pectin. जो इनर लेयर होता है सेलुलोज और पेक्टिन से मिलकर बना होता है और यही जो इनर लेयर इंटाइन है यही पॉलिन पॉलिन ट्यूब में कन्वर्ट हो जाता है and this pollen tube carry the male gametophyte. Male gametophyte generative cell का मॉडिफिकेशन है और जनरेटिव सेल मेल गैमेट से आया है। Vegetative cell bigger in size, they abundant food storage and irregular in shape, irregular in shape होता है। Generative cells is a small float in the cytoplasm and uh, over the 60% of the angiosperm the pollen grains are shedded at the uh, uh, shedded at this cell stage, right? So the remaining species of generative cells divided and uh, mitotically and they give rise to the two male gamete before the uh, dehiscence and before the fertilization. Pollen grains are many species causes a severe allergy क्योंकि pollen grains बहुत ही छोटे होते हैं, they can easily uh, travel inside your nasal uh, route and they causes the uh, chronic respiratory disease like asthma, bronchitis and etc. Pollen grains are rich in nutrient and they have a fashion in recent year to use a pollen tablet as a food food uh, substance. Western country में large number of pollen grains is produced in the form of tablet, syrup. They are available in market जो अपने परफॉर्मेंस को इन्हांस कर करते हैं, रेस हॉर्सेस को देते हैं ताकि वो uh, जीत जाए। The period which the pollen grains is viable is highly variable and some extent depend on the prevailing temperature and humidity. Uh, her species का पॉलन ग्रेन्स के जीने की अवधि अलग अलग होती है, depend on the temperature, humidity, atmospheric condition. Rice और वीट के पॉलन वायबिलिटी जो होती है 30 मिनट की होती है। अगर उसे 30 मिनट में कोई भी फीमेल की प्राप्ति अगर हो जाए तब uh, वो जर्मिनेट हो सकता है, नहीं तो मर सकता है। And it is possible to store the pollen grains in large number of species for year in liquid nitrogen. बहुत बार NEET में आया हुआ क्वेश्चन है, minus one ninety six degree centigrade. Such store pollen is used as a pollen bank similar to the seed bank in a crop breeding program. Crop breeding program. The megasporangium uh, that is called ovule. The ovule is a small structure attached to the uh, placenta by means of a stalk called funicles. Funicles से attach होता है and the body of ovule fused with the funicle is called hilum. इसे हम hilum कहते हैं। इंटेगमेंट अराइज होता है माइक्रोपिलर एंड से और चलाजल एंड पे नहीं होता है। Integument in circle except the tip where the small opening called micropyle and enclosed within the integument is a mass of the cell is called nucellus and the cell of nucellus is abundant reserve food material. Functional megaspore develop into the female gametophyte embryo sac and this method is embryo sac is formation of From the single megaspore is termed as monosporic development. Monosporic development क्या होता है कि जब डेवलपमेंट होता है तो चार मेगास्पोर्स बनते हैं, चार में से तीन डिजनरेट हो जाते हैं, एक सर्वाइव होते हैं और ये सर्वाइव मेगास्पोर फंक्शनल में कन्वर्ट हो जाता है। Synergid have a special cellular thickening at the micropylar tip, they are called filiform apparatus. और फिलीफॉर्म अपैरेटस गाइड, गाइड करने वाला है कि पॉलन ट्यूब की एंट्री कहाँ से होगी। Typical angiosperm embryo sac maturity through the 8 nucleate and 7 cell structure. 8 nucleate और 7 सेल स्ट्रक्चर का मतलब ये होता है कि जब आप बनाएंगे तो इसमें तीन जो है आपके चलाजल पोल पे होंगे, दो हमारे सेंट्रल सेल होंगे, एक एग होगा, दो सिनर्जिड होगा। तो सेंट्रल सेल जो होता है, सेंट्रल सेल जो होता है सिंगल सेल कंसीडर करा जाता है, बट इसके अंदर दो सेल होते हैं। पॉलिनेशन का मतलब होता है कि transfer of pollen grains from anther to stigma is called pollination, इसको हम पॉलिनेशन कहते हैं, right. So there are a lot of type of pollination, that autogamy, auto means self, that is the type of self pollination, the transfer of pollen grains from anther to stigma of the same flower. Cleistogamous flower, they do not open at all after the attaining maturity. तो जब open ही नहीं होगा तो मेल और फीमेल उसी के अंदर होंगे, and there is a pollination, और इसमें सिर्फ और सिर्फ सेल्फ पॉलिनेशन हो सकता है, no chances of cross pollination. Cleistogamous flower produce a short seed set even the absence of pollinator, because pollinator के इसमें जरूरत नहीं होगी। गेनाइटोगेमी से बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है। Transfer of pollen grains from anther to stigma of the another flower of the same plant. Plant same होगा, फ्लावर डिफरेंट होंगे। Xenogamy, the transfer of pollen grains of anther to stigma of the different plant, अलग अलग प्लांट पे जाए। Agent of pollination, there are lot of agents like the, uh, the wind, the biotic और abiotic. The biotic is the, the birds, insect and all, और एबायोटिक हवा पानी। तो wind pollination is required at the pollen grains is a light in weight, ताकि हवा उसे उड़ा के लेके जाए, नॉन स्टिकी कहीं चिपक ना सके, and they can be transported in wind current, right, हवा के थ्रू ये बह सके। Wind pollination is quite common in grasses and बहुत बार NEET में क्वेश्चन आया हुआ है। Example of water pollination plant is Vallisneria hydrilla, sea grasses and Zostera, and this is also very important, right. Among the animals, the insect is particularly bee are dominant biotic pollination agent. Outbreeding devices is same as a cross pollination. Plant always want to be cross pollination ताकि वो आने वाले टाइम में बेटर सूटेड रहे, बेटर सर्वाइव रहे। तो जितने भी क्रॉस पॉलिनेशन के कॉन्ट्रावेंसेस हैं, मेथड्स हैं, वो एग्जैक्टली सेम होंगे। That is maturity at the different time. अगर बाइसेक्सुअल फ्लावर है, मेल और फीमेल है, बट मैच्योरिटी डिफरेंट है, तो ऑब्वियस है उसमें क्रॉस पॉलिनेशन होगा। यूनिसेक्सुअलिटी है तो ऑब्वियस है उसमें क्रॉस पॉलिनेशन होगा। अगर मेल है तो कहीं और जाएगा, फीमेल है तो कोई और आएगा। सेल्फ इनकॉम्पैटिबिलिटी, अगर उसी का पॉलन उसी पे जर्मिनेट ना कर पाए तो कोई दूसरा पॉलन ग्रेन्स आके जर्मिनेट करेगा। Again method of cross pollination. So outbreeding devices is nothing but it is the same as a cross pollination. Plant always encourage the cross pollination and discourage the self pollination, क्योंकि इस बढ़, बदलते नेचर को उसको सर्वाइव रहना है। पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन में क्या होता है कि pollen have the chemical and the pistil have the chemical, right? The pistil is a female part which is deciding कि कौन सा पॉलन उसके लिए राइट है कौन सा रॉन्ग है। राइट का मतलब ये होता है कि अगर पिस्टल के अंदर जो केमिकल है और पॉलन के अंदर जो केमिकल है बिल्कुल सेम हो, then it is the right type of pollen and this right type of pollen is received by the uh, received by the pistil, right? तो अगर ये right type pollen grains हैं they can be uh, received by the pistil and further post pollination is take place. So pistil has ability to recognize the pollen grain and it is the right or wrong type, right? Uh, if it is a right type, that the pistil accept the pollen grains and promote the post pollination event. Artificial hybridization consists of emasculation and bagging. Emasculation का मतलब होता है removal of anther from the flower before the anther dehiscence, and this step is refers to the emasculation. Emasculated flower को तुरंत ही बैग और प्लास्टिक से कवर कर दिया जाता है ताकि जो नेचर में पॉलन ग्रेन्स है, नेचर में उसे कॉन्टेमिनेट ना कर पाए, राइट? नेचर में कंटेमिनेट ना कर पाए। And this is also called the bagging process. Bagging को हम तुरंत ही कवर कर देते हैं। डबल फर्टिलाइजेशन का मतलब होता है कि एक मेल गैमेट एग के साथ फ्यूज हो तो इससे हमारे एम्ब्रियो बनेगा, और दूसरा मेल गैमेट अगर पोलर न्यूक्लियाई के साथ फ्यूज हो तो उसे primary endosperm nucleus, primary endosperm cell and finally they form the endosperm. Finally endosperm बनेगा। तो इसको जो होता है ऊपर वाले को हम सिनगैमी कहते हैं, सिनगैमी कहते हैं, और नीचे वाले को ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं। तो double fertilization is called triple, consist of the syngamy and triple fusion, right? Triple fusion. So it result in formation of diploid stage of zygote and the other male gamete is moved toward the polar nuclei, they located the central cell, वही है PEN बना रहा है। Now the post fertilization event, they have the three step, the endosperm formation, embryo formation, seed formation, fruit formation. Endosperm formation, PEN undergo the successive nuclear division, give rise to the free nuclei, that is called free nuclei, that is the endosperm. और इस एंडोस्पर्म का मेन रोल होता है एम्ब्रियो को डेवलप करने के लिए। एम्ब्रियो डेवलप तभी होगा जब एंडोस्पर्म की जरूरत होगी, और एम्ब्रियो आपको पता है कि ओव्यूल में कन्वर्ट होगा and this ovule give rise to the seed and seed finally germinate to leads to the plant. So this stage of endosperm development is called pre nuclear endosperm. Pre nuclear endosperm, endosperm may be either completely consume, endosperm या तो पूरा कंप्लीटली कंज्यूम हो जाता है या कुछ चीज बच जाता है। तो कंप्लीटली कंज्यूम हो जाता है for the developing of embryo, example the pea, groundnut, bean, and before the seed maturation it may be persist in the mature seed, castor, groundnut. तो पूरे किसी में कंज्यूम हो जाता है तो पी और ग्राउंडनट में होता है, और नहीं कंज्यूम होता है कैस्टर और कोकोनट में होता है। इससे क्वेश्चन आया है कि अगर कंज्यूम हो जाए तो that is called किस में होता है और नहीं होता है किस में होता है। एम्ब्रियो दो टाइप के एम्ब्रियो होते हैं, मोनोकॉट और डाइकॉट। मोनोकॉट मतलब सिंगल एम्ब्रियो, डाइकॉट मतलब दो। Embryo of monocot possess the one cotyledon and grasses family cotyledon को हम एस्क्यूटलम कहते हैं। रेडिकल से रूट आएगा, प्लूम्यूल से शूट आएगा, and this radicle is cover with the root cap is called coleorhiza, right, they are called coleorhiza, और plumule cover with the coleoptile, right. Seed is a basis of our agriculture, this is basis of our food. जो भी हम खाते हैं वो सीड ही खाते हैं। मैच्योर सीड में भी नॉन एल्बुमिनस और albuminous. Non albuminous seed they have a no residual of endosperm. अभी मैंने बताया था कि अगर एंडोस्पर्म पूरा का पूरा कंज्यूम हो जाए तो कोई भी चीज बचता नहीं है, है ना। तो पी एंड ग्राउंडनट और एल्बुमिनस सीड का मतलब होता है कि कुछ ना कुछ एंडोस्पर्म बचेगा, पूरा का पूरा कंज्यूम नहीं होता है एम्ब्रियो के डेवलपमेंट में, है ना। Wheat, maize, barley, castor, sunflower. Residual peri, इससे NEET में क्वेश्चन आया है कि residual perisperm nucleus is called, residual persistent nucleus is called perisperm and embryo may be enter the state of inactivity और डॉर्मेंसी। डॉर्मेंसी मतलब इनएक्टिव ऑफ सीड, सीड अगर इनएक्टिव हो। The wall of ovary is develop into the wall of fruit is called pericarp, outer layer of fruit is called pericarp, फिर उसके बाद एंडोकार्प, फिर स्टोनी इज एंडोकार्प, मतलब epicarp, mesocarp, endocarp, right. Apple and strawberry, cashew nut, they the thalamus is contribute to the fruit and this type of fruit is called false fruit. अगर फ्रूट ओवरी से बने तो that is called true fruit, ovary के अलावा किसी अन्य पार्ट से बने that is called false fruit. तो एप्पल, स्ट्रॉबेरी, कैश्यू नट, ये सारे जो है थैलेमस से बनते हैं। Such fruit is called false fruit and most of the fruit whatever however develop only from the ovary is called true fruit. Mango is example of true fruit. There are the few species in which the fruit is developed without fertilization. This type is called parthenocarpic fruit, or parthenocarpic fruit, they can be induced by the using the plant hormone and they are usually seedless fruit. Seedless fruit होते हैं। Apomixis without fertilization, polyembryony, there is a occurrence of more than one embryo in a seed is called polyembryony. Polyembryony is generally feature of gymnosperm, but maybe they are occur in the angiosperm. Apomixis, the seed without fertilization is called apomixis, citrus, mango. Occurrence of more than one embryo in a seed is refers to the polyembryony. And that's all. That is all. Thank you so much all of you. And तहे दिल से माफ़ी चाहूँगा कि थोड़ी स्पीड ज़्यादा है क्योंकि हमें पंद्रह मिनट में ख़त्म करना है। आ, इसको और प्रोडक्टिव बनाने के लिए आप इसी वीडियो को मल्टीपल टाइम चला के सुनिए, आराम से देखिए, आराम से तीन चार बार सुनिए और फिर एक बार चैप्टर को रीड करिए। मेरा दावा है कि each and every important line for the NEET is cover inside this sessions. ठीक है, ये बहुत ही सोच समझ के सारा चीज़ लिखा गया है। ये सारा का सारा मैं टेलीग्राम के ऊपर अपडेट कर दूंगा, आप मेरे टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी है। Thank you so much all of you, thank you.